Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. आज हम करने वाले हैं विशेषण का टॉपिक। कल हमने किया था सर्वनाम का, तो आज हम विशेषण से संबंधित सभी प्रश्न करेंगे, जिससे कि आपके जो डाउट हैं वह भी क्लियर होंगे और प्रैक्टिस भी आप लोगों की हो जाएगी। तो सर्वनाम के टॉपिक में देखिए, एक दो बच्चों की कुछ प्रॉब्लम थी और वो क्या है कि देखिए श्वेता शर्मा जो है उनका कहना है कि उसका वर्ड जो है वह क्या है। यदि हम सर्वनाम की बात करते हैं तो जो उसका वर्ड है वह अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम है। फिर भी वाक्य में प्रयोग करके ही हमें पता लगता है कि हम किसकी बात कर रहे हैं, क्योंकि जब हम बात करते हैं उसको बुलाकर लाओ, ठीक है, अब वहां पर वो व्यक्ति तो नहीं खड़ा है, लेकिन हम सामने वाले को कह रहे हैं उसको बुलाकर लाओ, तो हम किसकी बात कर रहे हैं, अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम। उस वक्त होगा उसका वर्ड अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम। लेकिन जब ये लाइन आ जाती है कि वह घर उसका है, वह घर उसका है, तो हम संकेत कर रहे हैं उस घर की तरफ कि वह घर जो है वह उसका है, तो वह क्या होगा, निश्चयवाचक सर्वनाम होगा। ठीक है, तो आपको समझ में आया होगा कि वाक्य में प्रयोग करके ही पता चलता है। ठीक है, और केवल उसका आ जाए कि उसको बुला कर लाओ, उस कंडीशन में उसका होगा अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम। तो एक और क्वेश्चन था, देखिए गुड्डू मीना का और पूजा का, उनका कहना था कि कुछ लोग भी तो हो सकता था अनिश्चयवाचक सर्वनाम में। तो देखिए वहां पर कुछ लोग नहीं हो सकता, और वो क्यों नहीं हो सकता, क्योंकि वहां सर्वनाम पूछा गया था, तो उस कंडीशन में लोग नहीं आएगा, वहां आएगा एग्जाम्पल के लिए कुछ मत कहो, तो वहां पर कुछ जो है वह अनिश्चयवाचक सर्वनाम होगा। यदि हम कुछ के आगे लोग लगा देंगे, कुछ के आगे व्यक्ति लगा देंगे, कुछ के आगे लड़के लगा देंगे, तो उस कंडीशन में जो कुछ वर्ड है वह विशेषण बन जाएगा, क्योंकि हमें पता है कि संज्ञा या सर्वनाम से पहले जो उसकी विशेषता बताई जा रही है वह क्या है, विशेषण होगा, जो कि आज हम करने वाले हैं, जिससे आपको ये पता चल जाएगा। जैसे कि अगर एग्जाम्पल में कहें कि कुछ मत कहो, तो उस कंडीशन में कुछ क्या होगा, अनिश्चयवाचक सर्वनाम होगा। लेकिन जब ये लाइन आ जाएगी कि कुछ लोग खड़े हैं, तो लोगों की विशेषता है कि वह कुछ हैं, ठीक है, कम है, ज्यादा है, कुछ हैं, तब वह विशेषण का रूप ले लेगा। तो चलिए आज हम विशेषण करने वाले हैं। विशेषण में थोड़ा बहुत आप पढ़ के भी आए होंगे। विशेषण क्या होते हैं, संज्ञा जो सर्वनाम की विशेषता बताते हैं वह विशेषण कहलाते हैं।
इसमें भी दो वर्ड आते हैं, विशेषण और विशेष्य। जो शब्द संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताएँ वो विशेषण कहलाते हैं, और जिनकी विशेषता बताई जा रही है वो क्या कहलाएँगे? विशेष्य कहलाएँगे, ठीक है। सर्वनाम छह प्रकार के थे, उसी तरीके से विशेषण चार प्रकार के होते हैं, गुणवाचक विशेषण, संख्यावाचक विशेषण, परिमाणवाचक विशेषण और सार्वनामिक विशेषण। तो गुणवाचक विशेषण जो कि गुणों की विशेषता बताता है, संख्यावाचक विशेषण जो कि संख्या को बताता है, ठीक है, संज्ञा या सर्वनाम में संख्या संबंधी विशेषता को बताता है, और नापतोल संबंधी विशेषता को अगर बता रहा है किसी भी संज्ञा या सर्वनाम की तो वो परिमाणवाचक विशेषण हो गया। और लास्ट जो है सार्वनामिक विशेषण, जिसमें कंफ्यूजन रहता है, जो सर्वनाम संज्ञा के विशेषण के रूप में, संज्ञा के विशेषण के रूप में अपनी सार्वनामिक रूप में ही प्रयुक्त होते हैं, उन्हें सार्वनामिक विशेषण कहते हैं। तो यहाँ पर कंफ्यूजन आएगा सार्वनामिक विशेषण और निश्चयवाचक सर्वनाम में, ठीक है, एक जैसे लगते हैं। तो दो एग्जाम्पल देती हूँ जिससे कि ये भी आपको क्लियर हो जाएगा, तो बहुत ध्यान से सुनिए। यह बहुत सुंदर है, यह बहुत सुंदर है, तो यहाँ पर जो यह वर्ड है वो क्या बनेगा? निश्चयवाचक सर्वनाम, जो कि हम पढ़ चुके हैं, ठीक है। लेकिन आ जाए कि यह छात्र बहुत सुंदर है, उस वक्त यह जो होगा वो क्या बनेगा? ये बनेगा सार्वनामिक विशेषण। क्यों? क्यों बनेगा? क्योंकि यह छात्र, अब छात्र तो क्या है? संज्ञा, और संज्ञा से पहले जो है वह सर्वनाम लग रहा है, सार्वनामिक विशेषण होगा। चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन वन। निम्न में से गुणवाचक विशेषण समूह है थोड़ा, कुछ, पाश्चात्य, गंभीर और ढेर सारा। नेक्स्ट है एक दर्जन, वह पतली, प्रत्येक, थोड़ा, कठोर, खुरदरा, जापानी, स्वस्थ, कसैला, थोड़ा, कुछ, खुरदरा, प्रत्येक और वह। तो इसमें से कौन सा समूह जो है वह गुणवाचक विशेषण होगा? गुणवाचक विशेषण क्या होते हैं? जो विशेषण संज्ञा या सर्वनाम की गुणों की, काल की, रंग के, आकार की, इनकी विशेषता का बोध कराते हैं। तो सोचिए इसमें से सही उत्तर क्या रहने वाला है। तो यहाँ पर देखिए आंसर जो है वो बिल्कुल रहेगा ऑप्शन सी, ठीक है, जो कि गुणों की विशेषता बता रहा है। कठोर पत्थर, खुरदरा पत्थर, जापानी जूती, स्वस्थ व्यक्ति, कसैला, कुछ भी हो सकता है, कसैला जैसे करेला हो गया, जो भी कसैला होता है, ठीक है। तो ये सभी जो है आप संज्ञा या सर्वनाम से पहले प्रयुक्त करके देख लें, उनके गुणों की विशेषता बता रहा है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन टू, उसकी समझ गहरी है, इस वाक्य में विशेषण कौन सा होगा?
तो इन चारों में से देखिए, इसमें से विशेषण कौन सा होगा, उसकी समझ गहरी है। तो देखिए, यहाँ पर जो समझ है वो क्या है? संज्ञा है, ठीक है? और गहरी क्या है? उसकी विशेषता, समझ, उसकी समझ गहरी है। तो यहाँ पर आंसर क्या रहेगा? गहरी क्या है? विशेषण है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन थ्री, यह गाय प्रतिदिन पाँच लीटर दूध देती है। तो यहाँ पर रेखांकित शब्द में विशेषण है, तो समझिए ये जो पाँच लीटर है, यहाँ पर नीचे क्या है? रेखांकन है, ठीक है। अब आपको बताना है निश्चित परिमाणवाचक, संख्यावाचक, अनिश्चित परिमाणवाचक और गुणवाचक। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि संख्यावाचक विशेषण और परिमाणवाचक विशेषण ये होते हैं। संख्यावाचक विशेषण जिसमें संख्या होती है, संख्या संबंधी विशेषता का बोध होता है संज्ञा और सर्वनाम की, ठीक है। तो यहाँ तो संख्या है, लेकिन दूसरी तरफ मैंने परिमाणवाचक में क्या बताया, जिनको हम नाप तोल सकते हैं। अब जो दूध है वह गिना नहीं जा सकता, गिना जाता तो हम संख्यावाचक विशेषण लगाते, लेकिन यहाँ पर गिन नहीं सकते, क्या कर सकते हैं, इसको नाप तोल सकते हैं। और बिल्कुल यहाँ पर दिखाया गया है पाँच लीटर, बिल्कुल निश्चित है यह, तो आंसर होगा निश्चित परिमाणवाचक विशेषण। और अगर यहाँ लिखा होता कि यह गाय प्रतिदिन कुछ लीटर दूध देती है, तो जब कुछ आ जाता तो बिल्कुल निश्चित नहीं है, तो क्या होगा, अनिश्चित वाचक, अनिश्चित परिमाण वाचक। निम्नलिखित में से विशेषण है चिकना, आम, ममता और हरियाली। तो यहाँ पर विशेषण जो है वह क्या होगा, तो सोचिए फटाफट से। इसके साथ साथ आपको ये बाकी जो तीन ऑप्शन है यह भी पता होने चाहिए कि यह क्या है। तो देखिए यहाँ पर जो विशेषण होगा, संज्ञा या सर्वनाम से पहले लगे वो विशेषण होता है। तो आंसर क्या रहेगा, चिकना, ठीक है। जैसे वह घड़ा चिकना है, ठीक है, चिकना घड़ा, तो घड़े के आगे क्या लगा, चिकना, ये विशेषता बता रहा है, तो ये है विशेषण। आम क्या है, संज्ञा है। ममता क्या है, ता प्रत्यय लग गया है सर्वनाम के आगे, तो क्या बन गया ये, भाववाचक संज्ञा। इसी तरीके से हरियाली जो है वह भी क्या है, भाववाचक संज्ञा।
नेक्स्ट देखिए, वह पुस्तक अच्छी है, इसमें वह शब्द है। तो अब कुछ लोगों के डाउट जो है वो क्लियर होंगे। अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम, सार्वनामिक विशेषण, निश्चित गुणवाचक विशेषण या निश्चयवाचक सर्वनाम। तो अब सोचिए इसमें से सही आंसर क्या होगा, जो कि आपके लास्ट वीडियो में जो डाउट था वो भी क्लियर हो जाएगा। वह पुस्तक अच्छी है, तो इसमें जो वह शब्द है वह क्या है? तो यहाँ पर आंसर जो है वो क्या रहेगा? बिल्कुल यहाँ पर रहेगा सार्वनामिक विशेषण। ठीक है, सार्वनामिक विशेषण रहेगा। क्यों रहेगा? कि जो पुस्तक है वो अच्छी है, तो अच्छी क्या है? विशेषता है। पुस्तक क्या है? संज्ञा है। अब संज्ञा के आगे लगा हुआ है सर्वनाम। ठीक है, तो अब सर्वनाम उसके बारे में बताया जा रहा है कि वो पुस्तक अच्छी है, तो ये क्या हो गया? सार्वनामिक विशेषण। और अगर यहाँ पर होता कि वह अच्छी है पुस्तक ना होकर, तो बिल्कुल डायरेक्ट सर्वनाम के बारे में बताया जा रहा है, तो उस वक्त वह निश्चयवाचक सर्वनाम होता वह शब्द। ठीक है, और अच्छी क्या है? विशेषण है। निम्नलिखित में कौन से अपूर्णांक बोधक संख्यावाचक विशेषण के उदाहरण हैं? एक, दो, तीन, दस, पचास, सौ, आधा, पाव, तिहाई, डेढ़, पौने, पहला, दूसरा, पांचवा, दसवां, दुगना, इकहरा या दस गुना। तो यहाँ पूछा क्या है? अपूर्णांक बोधक, जो कि अपूर्ण है, पूरे नहीं है, ऐसे संख्यावाचक विशेषण के उदाहरण इन तीनों में से कौन से हैं? तो बिल्कुल यहाँ पर एक ही लाइन है ऑप्शन बी, ठीक है, जो कि अपूर्णांक बोधक संख्यावाचक है, आधा, पाव, तिहाई, डेढ़ और पौने। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवन, कुछ बच्चे कक्षा में शोर मचा रहे हैं, वाक्य में कुछ शब्द विशेषण है, उसका भेद छांटिए। गुणवाचक विशेषण, अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण, सार्वनामिक विशेषण या अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण। तो लास्ट वीडियो में जो आपका डाउट था कुछ शब्द का, तो वह भी क्लियर होगा, क्योंकि यहाँ पर देखिए कुछ बच्चे, बच्चे क्या है? संज्ञा है, और संज्ञा के आगे क्या लग रहा है? कुछ क्या है?
विशेषण जो कि बच्चों की है, ठीक है? बच्चे कितने हैं? कुछ हैं, ठीक है? ज़्यादा बच्चे हैं, कुछ बच्चे हैं, थोड़े बच्चे हैं, तो क्या है? संज्ञा की विशेषता बताई जा रही है। तो यहाँ पर इस कंडीशन में सर्वनाम नहीं होगा। सर्वनाम कब होता? जब यह बच्चे शब्द ना होता, सीधा लिखा होता कुछ कक्षा में शोर मचा रहे हैं, तब क्या होता? वह सर्वनाम होता। तो अब आपको यह बताना है कि यह जो कुछ है यह विशेषण का कौन सा प्रकार है। तो देखिए ऑप्शन ए गुणवाचक विशेषण नहीं हो सकता क्योंकि यहाँ बच्चे की गुणों की कोई विशेषता नहीं बताई जा रही है। अनिश्चित परिमाणवाचक नहीं हो सकता क्योंकि बच्चों को हम गिन सकते हैं, नापतौल नहीं कर सकते। सार्वनामिक विशेषण, ठीक है, तो सार्वनामिक विशेषण क्या होता? जब सर्वनाम जो है वह विशेषण के रूप में होता, बच्चे जो है वह कुछ हैं तो यह अनिश्चित है और बच्चों को हम गिन सकते हैं, तो इसीलिए आंसर होगा अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण। निम्नलिखित वाक्यों में से एक वाक्य में विशेषण संबंधी अशुद्धि नहीं है, वह कौन सा है? उसमें एक गोपनीय रहस्य है, आप जैसा अच्छा सज्जन कौन होगा, कहीं से खूब ठंडा बर्फ लाओ, वहां ज्वर की सर्वोत्कृष्ट चिकित्सा होती है। तो यहाँ पर एक ऐसी लाइन है जो कि गलत नहीं है, बाकी तीनों गलत हैं और आपको ढूंढना है विशेषण संबंधी अशुद्धि। तो देखिए ऑप्शन ए आप लोगों ने देख लिया होगा, उसमें एक गोपनीय रहस्य है, ठीक है, तो गोपनीय और रहस्य ये दोनों ही क्या हो गए? विशेषण हो गए। तो एक सेंटेंस में दो विशेषण जो हो रहे हैं, गोपनीय और रहस्य, एक ही बात है, रहस्य का मतलब ही गोपनीय है, ये गलत हो जाता है। आप जैसा अच्छा सज्जन कौन होगा, अब देखिए अच्छा भी लगा दिया और सज्जन, सत और जन, ठीक है, सत का अर्थ ही होता है अच्छा, ये भी नहीं होगा, तो यहाँ पर भी दो विशेषण एक साथ, ये भी गलत हो गया। कहीं से खूब ठंडा बर्फ लाओ, तो ये लाइन भी गलत हो गई विशेषण में। अब कहीं से ठंडा बर्फ लाओ, इससे ही काम चल सकता था, तब भी खूब लगा दिया, यह भी अशुद्धि है। वहां ज्वर की सर्वोत्कृष्ट चिकित्सा होती है, इस लाइन में एक ही विशेषण है और वो क्या है? सर्वोत्कृष्ट चिकित्सा, ठीक है, चिकित्सा क्या है? संज्ञा, उसके आगे क्या लगा? विशेषण, बिल्कुल सही है यह लाइन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नाइन, शक्ति शब्द से बनने वाला विशेषण कौन सा नहीं है? शक्तिशाली, साक्त, शक्तिमान और शक्तियां। तो एक जैसे लग रहे हैं, इनमें तीन जो है वह शक्ति से विशेषण बनेंगे, लेकिन एक नहीं बनेगा, तो आंसर क्या होगा?
तो सोचिए आपका आंसर इसमें क्या रहने वाला है। तो देखिए, संज्ञा या सर्वनाम से पहले आप इन शब्दों को लगाकर देखें, पता चल जाएगा। शक्तिशाली व्यक्ति, ठीक है, शाक्त व्यक्ति और शक्तिमान व्यक्ति, ठीक है, ये तीनों ही क्या है, विशेषण है। लेकिन शक्तियाँ जो है वो क्या है, शक्ति से बना शक्तियाँ, ये क्या है, ये हो गया बहुवचन। तो ये तो वचन का प्रकार हो गया। तो यहाँ पर आंसर जो है वह यही रहने वाला है, ठीक है। अब शाक्त जो है वो क्या होता है, जो कि शक्ति की पूजा करता है उसको शाक्त बोलते हैं, इसीलिए तीनों क्या है, विशेषण है। किस वाक्य में अच्छा शब्द का प्रयोग विशेषण के रूप में हुआ है? तुमने अच्छा किया जो आ गए, वह स्थान, यह स्थान बहुत अच्छा है, अच्छा तुम घर जाओ, अच्छा है वह अभी आ जाए। तो यहाँ अच्छा शब्द का प्रयोग विशेषण के रूप में किसमें हुआ है? तो अभी तक हम यही देख रहे हैं कि जो कि संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताए। तो देखिए ऑप्शन नंबर बी जो है, यह स्थान बहुत अच्छा है, तो स्थान की विशेषता है कि वो क्या है, अच्छा है। यहीं पर देखिए एक और चीज पता चल रही है कि बहुत अच्छा है, तो ये जो बहुत है वो क्या होगा? तो जब विशेषण की भी विशेषता बताई जाए, अच्छा क्या है विशेषण, और विशेषण की भी विशेषता बताई जा रही कि वो बहुत अच्छा है, तब यह होगा प्रविशेषण, ठीक है। आलस्य संज्ञा का विशेषण रूप क्या है? आलस, अलसता, आलसी और आलसीपन। तो आलस्य संज्ञा जो है उससे विशेषण अगर बनाएँगे तो क्या बनेगा? तो यहाँ पर क्या होगा? आलसी व्यक्ति, ठीक है, आलसी बनेगा आलस्य से विशेषण। निम्नलिखित में से प्रविशेषण शब्द है गहरा कुआँ, बहुत खर्च, बहुत धीरे और शांत लड़का। तो मैंने अभी बताया कि जो विशेषण की भी विशेषता बताए वो होता है प्रविशेषण। तो फटाफट से इसमें आंसर जो है वो सोचिए कौन सा आंसर सही रहेगा।
तो यहाँ पर आंसर क्या रहेगा? कुआँ जो है गहरा है तो गहरा विशेषण हो गया, यहाँ प्रविशेषण नहीं है। खर्च जो है संज्ञा है, उससे पहले क्या लग रहा है? विशेषण तो केवल यहाँ विशेषण है। शांत लड़का लड़का कैसा है? शांत है, यह भी विशेषण है। लेकिन धीरे क्या है? विशेषण है और बहुत जो है वह धीरे की भी विशेषता बताई जा रही है। आंसर होगा बहुत धीरे, ठीक है? और अगर लाइन आ जाती है कि राम बहुत धीरे चलता है तो पूछा जाए प्रविशेषण जो है वह संज्ञा प्रविशेषण है, क्रिया प्रविशेषण है, ठीक है? तब वहाँ क्या है? वह राम धी, बहुत धीरे चलता है तो वह क्रिया प्रविशेषण होगा, ठीक है? आतंकवाद से पीड़ित मानवता की पुकार अनसुनी नहीं की जा सकती, वाक्य में पीड़ित शब्द है। भाववाचक संज्ञा, परिमाणवाचक विशेषण, गुणवाचक विशेषण या संख्यावाचक विशेषण। तो यह तो बिल्कुल समझ में आ रहा होगा कि मानवता कैसी पीड़ित, ठीक है? तो पीड़ित क्या है? विशेषण है, ठीक है? इसके आगे और भी शब्द लगाए जा सकते हैं, पीड़ित व्यक्ति, पीड़ित छात्र, ठीक है, पीड़ित अध्यापक। तो पीड़ित तो क्या है? विशेषण है। तो यहाँ पर भाववाचक संज्ञा तो नहीं हो सकती और यहाँ पर कुछ नापतोल नहीं हो रहा है तो परिमाणवाचक विशेषण भी नहीं होगा। तो एक एक जो ऑप्शन है उनको एलिमिनेट करें, उनको गलत करें, तब भी हम सही आंसर पर पहुँच सकते हैं। संख्या की कोई बात नहीं हो रही है तो संख्यावाचक विशेषण भी नहीं होगा। यहाँ पर गुण है तो यह होगा गुणवाचक विशेषण। इनमें से गुणवाचक विशेषण कौन सा है? चौगुना, नया, तीन और कुछ। तो देखिए यहाँ पर बिल्कुल गुणवाचक विशेषण जो है वह कौन सा है? नया, ठीक है, नया हो गया, पुराना हो गया, ये गुणवाचक विशेषण है। अब बताइए चौगुना, चौगुना क्या है? चौगुना क्या है? अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण है। और तीन जो है वह निश्चित संख्यावाचक विशेषण है, कुछ अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण है। तो आज हम यहीं तक करेंगे। आज आप लोगों का टॉपिक जो है वो विशेषण का complete होता है। नेक्स्ट टॉपिक जो है वो आप लोग क्रिया का पढ़कर आइएगा, तो उससे संबंधित प्रश्न जो है वो हम लोग कल करने वाले हैं, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.